इस ट्रिक के माध्यम से हम बहुत आसानी से बता सकते हैं कि एक किलो मीटर में कितने सेंटिमीटर, कितने हेक्टो मीटर, कितने डेका मीटर होते हैं सबसे पहले आपको करना ये है कि सेमी डेसी मीटर डेका हेक्टो किलो ये चीज आपको याद कर लेनी है सेमी यानि सेंटिमीटर, डेसिमीटर, मीटर, डेका मीटर, हेक्टो मीटर और किलो मीटर सेमी डेसिमीटर, डेका है टो किलो इसके बाद इनार आएंगे मिली मीटर और फिर वही चीज़, सेमी, सेंटीमीटर, डेसीमीटर, मीटर, डेकामीटर और हेक्टोमीटर यहाँ पर करना यह है कि यह दल्दस हो जाएंगे और यहाँ एक एक हो जाएगा यानि कि 10 मिली मीटर का एक सेंटीमीटर होता है, 10 सेंटीमीटर का एक डेसीमीटर, 10 हेक्टोमीटर का एक किलोमीटर होता है अगर यह पूछिया जाए कि एक किलो मीटर में कितने मीटर होते हैं या कितने डेसी मीटर होते हैं तो यह पताना बहुत आसान है बहुत इसी है बस करना यह है कि अगर पूछता है कि एक किलो मीटर में कितने मीटर हैं तो किलो मीटर का वन और फिल एक दो तीन तीन जीरो यानि कि हो गया एक किलो मीटर में एक हजार मीटर अगर पूछ लिया जाता है कि एक हेक्टो मीटर में कितने डेसी मीटर तो हेक्टो मीटर ये है डेसी मीटर ये है हेक्टो मीटर ता हो गया 1 और 1, 2, 3 3, 0 यानि कि हो गया 1000 डेसी मीटर इसी तरह से अगर यह पूछते हैं कि एक किलो मीटर में कितने सेंटी मीटर होते हैं तो किलो मीटर का हो गया वन और फिर जीरो गिल लिया जाएगा एक, दो, ती, चार, पांच, पांच जीरो देखिए यह बहुत ही आसान है तो एक लाख, एक लाख सेंटी मीटर एक किलो मीटर के बराबर होता है इसी तरह से अगर आपको याद हो जाता है सेमी डेसी मीटर डेका हेक्टो किलो तो करना ये है कि उंगलियों पर फिंगर पर आप तयार कर लिए सेमी डेसी मीटर डेका हेक्टो किलो तो करना ये है कि अगर पूछ लिएता है कि एक किलो मीटर में कितने हेक्टो मीटर होते हैं तो सेमी डेजी मीटर डे का हेक्टो हेक्टो ये है और किलो ये है तो किलो का हो गया वन और एक जीरो यानि कि दस हेक्टो मीटर होंगे मील का मापक मील का मापक याद करने के लिए आपको चार चीजे याद करनी जरूर ही है इंच, फेट, गज, फरलाग और इसके साथ ही साथ आपको ये भी याद रखना है इधार आएंगे फेट, गज, परलाग और मील इधार हो जाएगा एक एक तो 12 इंच में एक फेट, तीन फेट का एक गज, 220 गज का एक फरलाग और आठ फरलाग का एक मील होता है अगर एक मील या आठ फरलाग को हम कनवर्ट करते हैं इंच में तो ये होते हैं 63,360 इंच इसी तरह से एक फरलाग यानी 220 गज को इंच में कनवर्ट करेंगे तो यह होगा 7920 इंच और एक गज यानि तीन फिट होता है 36 इंच के बराबर और एक फिट में 12 इंच होती ही है झाल